Hello friends, welcome back to my YouTube channel Investing and Facts. आज के इस वीडियो में हम टोटल 15 कंपनीज को डिस्कस करेंगे और उसका एक 5 Lakh रुपीस का पोर्टफोलियो क्रिएट करने की कोशिश करेंगे, जिसे आप न्यू ईयर में अपने इन्वेस्टमेंट के लिए कंसीडर कर सकते हैं। जो कंपनीज हमने पिक किया है वो सभी फ्यूचर में हाई ग्रोथ पोटेंशियल रखती है, जिससे हम फ्यूचर में अच्छे रिटर्न्स की उम्मीद कर सकते हैं। और हर एक रिटेल इन्वेस्टर इस पोर्टफोलियो को एक रेफरेंस की तरह कंसीडर कर सकता है। और इस पोर्टफोलियो को वेल डाइवर्सिफाइड करने के लिए हमने सभी ग्रोथ सेक्टर के स्टॉक्स को ही पिक किया है, ताकि कोई एक सेक्टर परफॉर्म ना भी करे तो हमारे ओवरऑल पोर्टफोलियो हमें ग्रीन में ही देखने को मिले। और इस वीडियो में हमने जो भी स्टॉक्स को सिलेक्ट किया है उसे लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव से ही सिलेक्ट किया है, क्योंकि अभी के टाइम में हमें मार्केट में बहुत ही अच्छी रैली देखने को मिल रही है।
तो ज़्यादातर
स्टॉक में तेजी बनी हुई है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि किसी भी स्टॉक के में बुल रन को देखते हुए हमें उन्हें कंसिडर नहीं करना है, क्योंकि जब आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट प्लान करते हो और छोटी-छोटी क्वांटिटी में एडिंग करते हुए मंथली एसआईपी के थ्रू इन्वेस्ट करते हो तो ऑटोमेटिकली एवरेजिंग आपके लिए वर्क करती है। कभी-कभी क्या होता है कि स्टॉक ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा होता है, तब कम क्वांटिटी में इन्वेस्ट करते हो आप, और अगर किसी स्टॉक में गिरावट देखने को मिले तो उस वक्त आप ज़्यादा क्वांटिटी में शेयर बाय करते हो तो आपको लॉन्ग टर्म में ज़्यादा बेनिफिट्स मिलता है। तो आज का ये वीडियो लॉन्ग टर्म के लिए है, जिसे हमें मिनिमम 4 टू 5 इयर्स के लिए कंसिडर करना चाहिए। हमने आज के इस पोर्टफोलियो के लिए 15 स्मॉल कैप कंपनीज को कंसिडर किया है और हम सभी को पता ही है कि स्मॉल कैप कंपनीज ही ऐसी होती है जो हमें कम टाइम में अच्छे रिटर्न्स बना के देती है। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, आज के इस पोर्टफोलियो के लिए हमने उन्हीं कंपनीज को कंसिडर किया है जिनका या तो वैल्यूएशन चीप एंड अट्रैक्टिव है या फिर अच्छे डिस्काउंटेड लेवल्स पे उन कंपनीज का स्टॉक प्राइस अवेलेबल है, ताकि अगर हम न्यू ईयर में इन्वेस्टमेंट प्लानिंग करते हैं तो हमें ज़्यादा लॉसेस ना हो। इसी रीजन की वजह से हमें जो भी स्टॉक डिस्काउंटेड प्राइस पे अवेलेबल है या फिर उनका वैल्यूएशन चीप एंड अट्रैक्टिव है, उन्हीं कंपनीज को अपने इन्वेस्टमेंट के लिए कंसीडर करना चाहिए। तो बने रहिए आज के इस वीडियो में एंड तक, वीडियो को स्किप न करते हुए। आई होप अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया होगा, और अगर नहीं भी किया है तो प्लीज़ पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। आज के इस वीडियो की पहली कंपनी chemical सेक्टर से रिलेट करती है और केमिकल सेक्टर इंडिया का फास्टेस्ट ग्रोइंग सेक्टर है, तो इस सेक्टर की एक तो भी कंपनी हमारे पोर्टफोलियो में जरूर होना चाहिए। आज के इस पोर्टफोलियो के लिए हमने सिलेक्ट किया है आर्जन केमिकल इंडस्ट्रीज लिमिटेड को। यह कंपनी इंडिया की लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है ब्रोमाइन एंड इंडस्ट्रियल सॉल्ट की। ऑल्सो ये company leading speciality marine chemicals manufacturer भी है इंडिया की, जो bromine industrial salt and sulphate of potash का प्रोडक्शन एंड एक्सपोर्टिंग का बिजनेस करती है अक्रॉस द वर्ल्ड. और कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किए गए bromine products pharmaceuticals, agrochemicals, flame retardant, water treatment, oil and gas and energy storage जैसे इंडस्ट्रीज में यूज किए जाते हैं।
ऑल्सो कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किए गए industrial salt, chlor alkali chemicals, food and beverages, water treatment, oil and gas जैसे इंडस्ट्रीज में वही सल्फेट ऑफ पोटैश यानी कि पोटेशियम सल्फेट एक स्पेशलिटी फर्टिलाइजर्स होता है जिसका use agrochemical various industries including glass and cosmetics and medical uses में किया जाता है। यानी कि इस कंपनी का बिजनेस मॉडल हाई डिमांडिंग है। और फंडामेंटल्स की बात करें तो 8001 करोड़ मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है जिसका स्टॉक भी 20.2 का, वही इंडस्ट्रियल पी 31.4 का है। यानी कि अभी भी इस कंपनी का स्टॉक प्राइस बहुत ज़्यादा चीप एंड अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे अवेलेबल है। और इनके प्रॉफिट रेशियो 44% से ज़्यादा है जो कि बहुत ही एक्सेलेंट है। और डेट टू इक्विटी रेशियो 0.04 का है, यानी कि निग्लिजिबल डेट बर्डन है कंपनी के ऊपर। और प्रमोटर के पास 53.6% की मेजोरिटी शेयर होल्डिंग है, इन्हीं के साथ एफआईएस के पास 2.92% का स्टेक, वही डीआईएस के पास 30.4% का स्टेक है। यानी कि इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने भी बहुत ही बड़े अमाउंट के साथ इस कंपनी में इन्वेस्ट किया है। और ग्रोथ परफॉर्मेंस देखा जाए तो पिछले थ्री इयर्स में कंपनी का सेल्स 33% के सीएजीआर रेट से, वही प्रॉफिट 133% के सीएजीआर रेट से इंक्रीज हुआ है। यानी कि एक्सेलेंट ग्रोथ भी हमें इस कंपनी में देखने को मिल रही है। और करंट प्राइस की बात करें तो भी आर्चिन केमिकल इंडस्ट्रीज लिमिटेड का स्टॉक प्राइस 652 रुपीज के अराउंड ट्रेड कर रहा है। और ये कंपनी 2022 में ही लिस्ट हुई थी। जब से लिस्ट हुई है तब से अपने इन्वेस्टर्स को 22% के रिटर्न्स भी डिलीवर कर चुकी है। और 731 रुपीज का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद कंपनी का स्टॉक प्राइस अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 10% के बहुत ही बढ़िया डिस्काउंटेड लेवल्स पे अवेलेबल है। और इनका वैल्यूएशन भी बहुत ज़्यादा चीप एंड अट्रैक्टिव है, तो करंट प्राइस पे इस कंपनी में फ्रेश एंट्री की जा सकती है। और अगर करंट प्राइस पे आप इस कंपनी में फ्रेश एंट्री करते हो तो आपको इस कंपनी के टोटल 50 क्वांटिटीज़ को खरीदना चाहिए, जिससे आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाती है 32,600 रुपीज़ के अराउंड। आज के इस पोर्टफोलियो की सेकंड कंपनी है रेफेक्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ये company specialist manufacturer and refiller है रेफ्रिजरेंट गैसेस का, जो एक नॉन ओजोन डिप्लीटिंग गैस होता है, रिप्लेसमेंट ऑफ क्लोरोफ्लोरोकार्बन। यह कंपनी रेफ्रिजरेंट गैस मैन्युफैक्चरिंग में मार्केट लीडर है, जिनका use commercial and domestic refrigeration, industrial refrigeration, transport refrigeration, food processing, commercial air conditioning, domestic air conditioning, automotive air conditioning, aerosol propellant, medical propellant, foam blowing agents में किया जाता है। यानी कि इस कंपनी का बिजनेस मॉडल भी बहुत ही एक्सेलेंट है। और फंडामेंटल्स की बात करें तो 1332 करोड़ मार्केट कैप वाले एक बहुत ही छोटी कंपनी है, जिसका स्टॉक भी 10.9 का, वही इंडस्ट्रियल पी 41.3 का है। यानी कि बहुत ही ज़्यादा चीप एंड अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे कंपनी का स्टॉक प्राइस ट्रेड कर रहा है। ऑल्सो इनके प्रॉफिट रेशियो 46% से भी ज़्यादा है, जो कि बहुत ही एक्सेलेंट है। और डेट टू इक्विटी रेशियो 0.39 का है, यानी कि निग्लिजिबल डेट बर्डन है कंपनी के ऊपर। और शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो प्रमोटर के पास 53.3% की मेजोरिटी शेयर होल्डिंग है, इन्हीं के साथ एफआईएस के पास 0.41% का स्टेक एंड डीआईएस के पास 0.1% का स्टेक है। और ग्रोथ परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले थ्री इयर्स में कंपनी का सेल्स 35% के सीएजीआर रेट से, वही प्रॉफिट 46% के सीएजीआर रेट से इंक्रीज हुआ है। और कंपनी का स्टॉक प्राइस पिछले थ्री इयर्स में लगभग 82% के सीएजीआर रेट से इंक्रीज हुआ है। यानी कि एक्सेलेंट ग्रोथ भी हमें इस कंपनी में देखने को मिल रही है। और करंट प्राइस की बात करें तो भी रेफेक्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड का स्टॉक प्राइस 610 रुपीज के अराउंड ट्रेड कर रहा है। पिछले एक साल में कंपनी ने 115% की रिटर्न्स, वही पिछले फाइव इयर्स में 2978% के मल्टी बैगर रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर्ड किए हैं और 924 रुपीस का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद कंपनी का स्टॉक प्राइस अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 34% के बहुत ही बढ़िया डिस्काउंटेड लेवल्स पे अवेलेबल है। तो करंट प्राइस पे इस कंपनी में फ्रेश एंट्री की जा सकती है और करंट प्राइस पे अगर आप इस कंपनी में फ्रेश एंट्री करते हो तो इस कंपनी के आपको लगभग 55 क्वांटिटीज को खरीदना चाहिए, जिससे आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाती है 33,550 रुपीज के अराउंड। आज के इस पोर्टफोलियो की थर्ड कंपनी डिफेंस सेक्टर से रिलेट करती है और कंपनी का नाम है एवेंटेल लिमिटेड। ये कंपनी टेलीकॉम इक्विपमेंट इंडस्ट्री में ऑपरेट करती है और बिजनेस एरिया की बात करें तो ये company defence and aerospace sector के लिए wireless and satellite communication products, defence electronics radar systems का डिजाइनिंग, डेवलपिंग एंड मेंटेनिंग करती है। Also company innovative and customise network centric solution भी प्रोवाइड करती है डिफेंस प्लेटफॉर्म के लिए, जैसे कि शिप, सबमरीन्स, एयरक्राफ्ट, हेलीकॉप्टर्स में यूज होने वाले। मराइन कम्युनिकेशंस के लिए यह कंपनी फैसिलिटेट करती है highly secure seamless long range communication over satellite and high frequency medium को। और कंपनी का क्लाइंट बेस देखा जाए तो ISRO, DRDO, BARC, L and T, Indian Railway, Bharat Electronics and Bharat Dynamics Limited, Air Force जैसे रेपुटेड कंपनीज कंपनी के क्लाइंट लिस्ट में शामिल है। यानी कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग क्लाइंट बेस है कंपनी का और इससे अंदाजा आ जाता है कि फ्यूचर में ये कंपनी के पास कितनी ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज है। और फंडामेंटल्स की बात करें तो 2742 करोड़ मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है जिसका स्टॉक भी 63 के अराउंड है, वही इंडस्ट्रियल पी 61.2 का है, यानी कि ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है कंपनी का वैल्यूएशन और इनकी प्रॉफिट रेशियोज भी 30% से ज़्यादा है जो कि बहुत ही एक्सेलेंट है। डेट टू इक्विटी रेशियो 0.15 का है, यानी कि निग्लिजिबल डेट बर्डन है कंपनी के ऊपर। ऑल्सो शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो प्रमोटर के पास 40.1% की मेजोरिटी शेयर होल्डिंग है, इन्हीं के साथ डीआईएस के पास 0.01% का स्टेक है। और ग्रोथ परफॉर्मेंस देखा जाए तो पिछले थ्री इयर्स में कंपनी का सेल्स लगभग 44% के सीएजीआर रेट से, वही प्रॉफिट 41% के सीएजीआर रेट से इंक्रीज हुआ है और कंपनी का स्टॉक प्राइस पिछले थ्री इयर्स में 168% के सीएजीआर रेट से इंक्रीज हुआ है, यानी कि एक्सेलेंट ग्रोथ हमें इस कंपनी में देखने को मिल रही है। और करंट प्राइस की बात करें तो भी एवेंटेल लिमिटेड का स्टॉक प्राइस 112 रुपीज के अराउंड ट्रेड कर रहा है। पिछले एक साल में कंपनी ने 340% के रिटर्न्स, वही पिछले फाइव इयर्स में 2865% के मल्टी बैगर रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर्ड किए हैं। और 136 रुपीज का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद कंपनी का स्टॉक प्राइस अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 17% के बहुत ही बढ़िया डिस्काउंटेड लेवल्स पे अवेलेबल है। और अगर आप करंट प्राइस पे इस कंपनी में फ्रेश एंट्री करते हो तो आपको इस कंपनी के लगभग 300 क्वांटिटीज को खरीदना चाहिए, जिससे आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाती है 33,600 रुपीज के अराउंड। आज के इस पोर्टफोलियो की फोर्थ कंपनी फुटवेयर सेक्टर से रिलेट करती है और कंपनी का नाम है कैंपस एक्टिवेयर लिमिटेड। ये कंपनी इंडिया की one of the largest sport footwear brand है, जहां पे कंपनी कई तरह के फुटवेयर्स को मैन्युफैक्चर करती है और डिस्ट्रीब्यूट करती है, जैसे कि running shoes, walking shoes, casual shoes, footer, slippers, flip flops and sandals. और प्रेजेंट अगर देखा जाए तो one of the fastest growing footwear company है ये और प्रेजेंटली इनका मार्केट शेयर अराउंड 17% का है। और ये कंपनी स्पोर्ट कैटेगरी में प्राइमरी जो इंटरनेशनल ब्रांड है उन्हें डोमिनेट भी करती है। और फंडामेंटल्स की बात करें तो 8,500 45 करोड़ मार्केट कैप वाली ये भी एक स्मॉल कैप कंपनी है, जिसका स्टॉक भी 82.9 का, वही इंडस्ट्रियल पी 61 का है, यानी कि वैल्यूएशन थोड़ा एक्सपेंसिव देखने को मिल रहा है कंपनी का। ऑल्सो इनके प्रॉफिट रेशियो 23% से ज़्यादा है और डेट टू इक्विटी रेशियो 0.55 का है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो प्रमोटर के पास 73.9% की मेजोरिटी शेयर होल्डिंग है, इन्हीं के साथ एफ के पास 9.25% का स्टेक एंड डी के पास 4.82% का स्टेक है, यानी कि इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने बहुत ही बड़े अमाउंट के साथ इस कंपनी में इन्वेस्ट किया है। और ग्रोथ परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले थ्री इयर्स में कंपनी का सेल्स 33% के सीएजीआर रेट से, वही प्रॉफिट 25% के सीएजीआर रेट से इंक्रीज हुआ है, यानी कि बढ़िया ग्रोथ भी हमें इस कंपनी में देखने को मिल रही है। और करंट प्राइस की बात करें तो अभी कैंपस एक्टिवेयर लिमिटेड का स्टॉक प्राइस two hundred seventy nine rupees के अराउंड ट्रेड कर रहा है। और ये कंपनी रिसेंटली 2022 में ही लिस्ट हुई थी, जब से लिस्ट हुई है तब से कंपनी का स्टॉक प्राइस निगेटिव में ही ट्रेड कर रहा है। और फोर हंड्रेड ट्वेंटी फोर रुपीज़ का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 34% के बहुत ही बढ़िया डिस्काउंटेड लेवल्स पे अभी के टाइम में कंपनी का स्टॉक प्राइस अवेलेबल है। तो करंट प्राइस पे अगर आप इस कंपनी में फ्रेश एंट्री करते हो तो आपको इस कंपनी के लगभग 120 क्वांटिटीज़ को खरीदना चाहिए, जिससे आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाती है thirty three thousand four hundred and eighty rupees के अराउंड। आज के इस पोर्टफोलियो की फिफ्थ कंपनी है इलेकॉन इंजीनियरिंग कंपनी लिमिटेड। यह कंपनी एशिया की one of the largest industrial gear manufacturing company है, जो इंडस्ट्रियल गियर में इंडिया का लगभग 39% तक का मार्केट शेयर एंजॉय करती है। ऑल्सो इंडिया की पहली ऐसी कंपनी है जो सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट्स का मैन्युफैक्चरिंग करती है बल्क मटेरियल हैंडलिंग के लिए और कैटर करती है एवरी इंडस्ट्रियल सेक्टर को इंडिया में, जैसे कि steel, power, marine, chemical, cement and coal. इनके अलावा ये कंपनी एशिया की लार्जेस्ट गियर बॉक्स मैन्युफैक्चरर भी है। और कंपनी के क्लाइंट लिस्ट में Adani, Larsen and Toubro, British Steels, Tetra Pak, Dalmia Bharat group, BHEL, Jindal steel and power, Tata steel, SAIL, UltraTech cement जैसे और भी रेपुटेड कस्टमर्स इंक्लूड है, यानी कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग क्लाइंट बेस है इस कंपनी का। और फंडामेंटल्स की बात करें तो ten thousand four hundred crore market cap वाली ये बिग स्मॉल कैप टाइप की कंपनी है, जिसका स्टॉक भी 35.6 का, वही इंडस्ट्रियल पी 39.3 का है, यानी कि बहुत ज़्यादा चीप एंड अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे अभी के टाइम में इस कंपनी का स्टॉक प्राइस ट्रेड कर रहा है। कंपनी के प्रॉफिट रेशियो 20% से ज़्यादा है और डेट टू इक्विटी रेशियो 0.03 का है, यानी कि निग्लिजिबल डेट बर्डन है कंपनी के ऊपर। और सो प्रमोटर के पास 59.3% की मेजोरिटी शेयर होल्डिंग है, इन्हीं के साथ एफ के पास 4.88% का स्टेक, वही डी के पास 2.92% का स्टेक है। और कंपनी का सेल्स ग्रोथ 29.9% का, वही प्रॉफिट ग्रोथ 57.7% का है, यानी कि इस कंपनी के फंडामेंटल्स भी यहाँ पे हमें बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहे हैं। और करंट प्राइस की बात करें तो अभी इलेकॉन इंजीनियरिंग इंडिया लिमिटेड का स्टॉक प्राइस 928 रुपीज़ के अराउंड ट्रेड कर रहा है। पिछले एक साल में कंपनी ने 154% के रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर किए हैं, वही पिछले फाइव इयर्स में 1293% के मल्टी बैगर रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर किए हैं।
और नाइन हंड्रेड एटी नाइन रुपीज़ का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद कंपनी का स्टॉक प्राइस अपने ऑल टाइम हाई से लगभग सिक्स परसेंट के डिस्काउंटेड प्राइस पे अवेलेबल है। लेकिन कंपनी का वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा चीप एंड अट्रैक्टिव है, तो करंट प्राइस पे इस कंपनी में फ्रेश एंट्री की जा सकती है। और अगर आप करंट प्राइस पे इस कंपनी में फ्रेश एंट्री करते हो तो इस कंपनी के आपको लगभग 35 क्वांटिटीज़ को खरीदना चाहिए, जिससे आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाती है thirty two thousand four hundred and eighty rupees के अराउंड। आज के इस पोर्टफोलियो की six company renewable energy sector से रिलेट करती है और कंपनी का नाम है KPI green energy limited. 2008 में इनकॉर्पोरेट हुई यह कंपनी सोलर पावर जनरेशन के बिजनेस में एंगेज्ड है और यह company independent power producer, captive power producer and industrial को सोलर पावर प्रोवाइड करती है। यह company renewable energy under third party sales के बिजनेस में भी मार्केट लीडर है, यानी कि फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस है इस कंपनी का। और फंडामेंटल्स की बात करें तो 5899 करोड़ मार्केट कैप वाली एक बहुत ही छोटी कंपनी है, जिसका स्टॉक भी 43.8 का, वही इंडस्ट्रियल पी 62.7 का है, यानी कि बहुत ज़्यादा चीप एंड अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे इस कंपनी का स्टॉक प्राइस ट्रेड कर रहा है। ऑल्सो इनके प्रॉफिट रेशियो 24% से ज़्यादा है, जो कि बहुत ही बढ़िया है, और डेट टू इक्विटी रेशियो 2.58 का है। ये कंपनी में एक रिस्क फैक्टर है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो प्रमोटर के पास 53.1% की मेजोरिटी शेयर होल्डिंग है, एफ आई एस के पास 7.22% का स्टेक, वही डी I S के पास 2.25% का स्टेक है। और ग्रोथ परफॉर्मेंस देखा जाए तो पिछले थ्री इयर्स में कंपनी का सेल्स 122% के सीएजीआर रेट से, वही प्रॉफिट 157% के सीएजीआर रेट से इंक्रीज हुआ है। और कंपनी का स्टॉक प्राइस पिछले थ्री इयर्स में 268% के सीएजीआर रेट से इंक्रीज हुआ है, यानी कि एक्सेलेंट ग्रोथ हमें इस कंपनी में देखने को मिल रही है। और करंट प्राइस की बात करें तो भी केपीआई ग्रीन एनर्जी लिमिटेड का स्टॉक प्राइस 1467 रुपीस के अराउंड ट्रेड कर रहा है। पिछले एक साल में कंपनी ने 235% के रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर्ड किए हैं और ये कंपनी 2022 में ही लिस्ट हुई थी। जब से लिस्ट हुई है तब से अपने इन्वेस्टर्स को 454% के मल्टीबैगर रिटर्न्स भी डिलीवर्ड कर चुकी है। और 1467 रुपीस का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद कंपनी का स्टॉक प्राइस अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ही ट्रेड कर रहा है। तो करंट प्राइस पे इस कंपनी में फ्रेश लेना रिस्की हो सकता है, लेकिन कंपनी का वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा चीप एंड अट्रैक्टिव है, तो करंट प्राइस पे भी फ्रेश एंट्री की जा सकती है। और करंट प्राइस पे अगर आप फ्रेश एंट्री करते हो तो इस कंपनी के आपको लगभग 22 क्वांटिटीज को खरीदना चाहिए, जिसके आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाती है thirty two thousand two hundred and seventy four rupees के अराउंड। आज के इस पोर्टफोलियो की सेवेंथ कंपनी है Venus pipes and tubes limited. ये company stainless steel pipes and tubes का मैन्युफैक्चरिंग एंड एक्सपोर्टिंग करती है, जिसमें कंपनी अलग अलग टाइप्स के पाइप्स जैसे कि stainless steel, high pressure and heat exchanger tubes, stainless steel hydraulic and instrumentation tubes, stainless steel seamless pipes, stainless steel welded pipes and stainless steel box pipes जैसे प्रोडक्ट्स आते हैं। और कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किए गए products chemical engineering, fertilizers, pharmaceuticals, power, food processing, paper, oil and gas and aerospace जैसे इंडस्ट्रीज में यूज किए जाते हैं। और इसी रीजन की वजह से कंपनी के क्लाइंट लिस्ट में Voltas, ISRO, L and T, Aarti industries limited, Adani, BHEL, Cipla, Asian Paints, Ajanta pharma, Amul, Hindustan petroleum जैसे और भी रेपुटेड कस्टमर्स इंक्लूड है। और फंडामेंटल्स की बात करें तो ओनली 43 करोड़ मार्केट कैप वाली एक बहुत ही छोटी कंपनी है, जिसका स्टॉक भी 45.6 का, वही इंडस्ट्रियल पी 21.9 का है, यानी कि थोड़ा एक्सपेंसिव वैल्यूएशन देखने को मिल रहा है इस कंपनी का। ऑल्सो इनके प्रॉफिट रेशियोज 19% से ज़्यादा है, जो कि बहुत ही बढ़िया है, और डेट टू इक्विटी रेशियो 0.41 का है, यानी कि निग्लिजिबल डेट बढ़ने कंपनी के ऊपर। और कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो प्रमोटर के पास 48.6% की मेजोरिटी शेयर होल्डिंग है, इन्हीं के साथ एफ के पास 6.6% का स्टेक एंड डी के पास 7.25% का स्टेक है। यानी कि एक छोटी कंपनी होने के बावजूद भी इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने बहुत ही बड़े अमाउंट के साथ इस कंपनी में इन्वेस्ट किया है और ये इस कंपनी के लिए एक प्लस पॉइंट है। कंपनी का सेल्स ग्रोथ 49% का भी प्रॉफिट ग्रोथ 75% का है, यानी कि ये कंपनी फंडामेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रही है। और करंट प्राइस की बात करें तो अभी Venus pipes and tubes limited का स्टॉक प्राइस 1403 रुपीज़ के अराउंड ट्रेड कर रहा है। और ये कंपनी रिसेंटली 2022 में ही लिस्ट हुई थी। जब से लिस्ट हुई है तब से अपने इन्वेस्टर्स को 321% के मल्टीबैगर रिटर्न्स भी डिलीवर कर चुकी है। और 1578 रुपीज़ का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद कंपनी का स्टॉक प्राइस अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 11% के बहुत ही बढ़िया डिस्काउंटेड लेवल्स पे अवेलेबल है। तो करंट प्राइस पे इस कंपनी में फ्रेश एंट्री की जा सकती है। और अगर आप करंट प्राइस पे इस कंपनी में फ्रेश एंट्री करते हो तो इस कंपनी के आपको लगभग 25 क्वांटिटीज़ को खरीदना चाहिए, जिससे आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाती है thirty five thousand and seventy five rupees के अराउंड। आज के इस पोर्टफोलियो के एट्थ कंपनी है stylam industries लिमिटेड। ये company one of the fastest growing company है high quality decorative laminates and allied products industries में। ये कंपनी डेकोरेटिव लैमिनेट्स का मैन्युफैक्चरिंग करती है under the brand name Stylam and अपने प्रोडक्ट्स को कंपनी एक्सपोर्ट करती है European and South East Asian countries में। और ये कंपनी इंडिया की one of the largest laminate producing group है। इनके अलावा ये company PU lacquer coating process में भी पायोनियर कंपनी है, जो high quality high value added laminates का फिनिशेस का प्रोडक्शन करती है। ऑल्सो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स में यह company wide range of laminate जैसे कि decorative laminates, compact laminates, industrial laminates, speciality surface, metallic laminates, mirror laminates and magnetic laminates का भी प्रोडक्शन करती है। यानी कि बहुत ही एक्सेलेंट बिजनेस मॉडल है इस कंपनी का। फंडामेंटल्स की बात करें तो 2978 करोड़ मार्केट कैप वाली ये भी एक स्मॉल कैप कंपनी है, जिसका स्टॉक भी 27 का, वही इंडस्ट्रियल भी 35.8 का है। यानी कि इस कंपनी का वैल्यूएशन भी अभी के टाइम में बहुत ही ज़्यादा चीप एंड अट्रैक्टिव है। ऑल्सो इनके प्रॉफिट रेशियो 26% से ज़्यादा है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। और डेट टू इक्विटी रेशियो 0 का है, यानी कि कंपनी टोटली डेट फ्री है। प्रमोटर के पास 54.6% की मेजोरिटी शेयर होल्डिंग है, इन्हीं के साथ एफ के पास 3.99% का स्टेक एंड डी के पास 11.6% का स्टेक है। यानी कि एक स्मॉल कैप कंपनी होने के बावजूद भी इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने बहुत ही बढ़िया अमाउंट के साथ इस कंपनी में इन्वेस्ट किया है। और कंपनी का सेल्स ग्रोथ 11% का, वही प्रॉफिट ग्रोथ 42.8% का है।
और इस कंपनी के फंडामेंटल्स हमें स्ट्रॉन्ग ही देखने को मिल रहे हैं। और करंट प्राइस की बात करें तो भी stylam इंडस्ट्रीज लिमिटेड का स्टॉक प्राइस one thousand seven hundred twenty two rupees के अराउंड ट्रेड कर रहा है। और ये कंपनी 2021 में ही लिस्ट हुई थी। जब से लिस्ट हुई है तब से अपने इन्वेस्टर्स को 25 परसेंट के रिटर्न्स भी डिलीवर्ड कर चुकी है। और वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड सेवेंटी रुपीज़ का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद कंपनी का स्टॉक प्राइस अपने ऑल टाइम हाई से लगभग थर्टीन परसेंट के बहुत ही बढ़िया डिस्काउंटेड लेवल्स पे अवेलेबल है। और अगर करंट प्राइस पे आप इस कंपनी में फ्रेश एंट्री करते हो तो इस कंपनी के आपको लगभग ट्वेंटी क्वांटिटीज को खरीदना चाहिए, जिससे आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाती है thirty four thousand four hundred forty rupees के अराउंड। आज के इस पोर्टफोलियो की नाइन्थ कंपनी ईएमएस सेक्टर से रिलेट करती है और कंपनी का नाम है पीजी इलेक्ट्रोप्लास्ट लिमिटेड। ये पीजी ग्रुप की एक फ्लैगशिप कंपनी है जो leading diversified Indian electronic manufacturing services provider है। और सो ये कंपनी ओरिजिनल डिजाइन मैन्युफैक्चरिंग यानी कि ODM original equipments manufacturing and plastic injection moulding में स्पेशलाइज्ड है, जिसे company 50 plus leading India and global brands को कैटर करती है। कंपनी के बिजनेस वर्टिकल्स के बारे में बात करें तो ये कंपनी प्लास्टिक मॉडलिंग में स्पेशलाइज्ड है, जहां पे company consumer durable, sanitary wares, automotive, consumer electronics जैसे प्रोडक्ट्स ऑफर करती है। इलेक्ट्रॉनिक्स में टेलीविजन, पीसीबी असेंबली जैसे प्रोडक्ट्स ऑफर करती है। इनके अलावा कंपनी इंडिया की room AC and washing machine manufacturing में सेकेंड लार्जेस्ट प्लेयर है और रूम एसी में company indoor units and outdoor units, washing machine में semi automatic top load, fully automatic top load, वही एयर कूलर्स में विंडोज, डेजर्ट, पर्सनल जैसे प्रोडक्ट्स का मैन्युफैक्चरिंग करती है। और कंपनी के क्लाइंट लिस्ट में Bajaj electricals, Blue Star, BPL, Carrier, Croma, Crompton, Daikin, Flipkarts, Godrej, Havells, Honeywell, Hyundai, Intex, Joker, Lava, LG, Reliance Digital, Voltas, Whirlpool जैसे और भी रेपुटेड कस्टमर्स इंक्लूड है, यानी कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग क्लाइंट बेस है इस कंपनी का। और फंडामेंटल्स की बात करें तो 6,177 करोड़ मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है, जिसका स्टॉक पी 61.7 का, वही इंडस्ट्रियल पी 67.2 का है, यानी कि बहुत ज़्यादा चीप एंड अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे इस कंपनी का स्टॉक प्राइस अवेलेबल है। और इनके प्रॉफिट रेशो 17% से ज़्यादा है, डेट टू इक्विटी रेशो 0.33 का है और प्रमोटर के पास 53.6% की मेजोरिटी शेयर होल्डिंग है। इनके साथ एफआईएस के पास 8.96% का स्टेक एंड डीआईएस के पास 12.6% का स्टेक है, यानी कि इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने बहुत ही बढ़िया अमाउंट के साथ इस कंपनी में इन्वेस्ट किया है। और सो कंपनी का सेल्स ग्रोथ 47.2% का, वही प्रॉफिट ग्रोथ 78.6% का है। यहाँ पे इस कंपनी के फंडामेंटल्स भी हमें बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहे हैं। और करंट प्राइस की बात करें तो भी पीजी इलेक्ट्रोप्लास्ट लिमिटेड का स्टॉक प्राइस two thousand three hundred seventy rupees के अराउंड ट्रेड कर रहा है। पिछले एक साल में कंपनी ने 110% के रिटर्न्स, वही पिछले फाइव इयर्स में 1803% के मल्टीबैगर रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर्ड किए हैं। और two thousand five hundred sixty nine rupees का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद कंपनी का स्टॉक प्राइस अपने ऑल टाइम हाई से लगभग सेवन परसेंट के बहुत ही बढ़िया डिस्काउंटेड लेवल्स पे अवेलेबल है। और करंट प्राइस पे अगर आप इस कंपनी में फ्रेश एंट्री करते हो तो आपको इस कंपनी के लगभग 14 क्वांटिटीज को खरीदना चाहिए, जिससे आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाती है thirty three thousand one hundred and eighty rupees के अराउंड। आज के इस पोर्टफोलियो की टेंथ कंपनी इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर से रिलेट करती है और कंपनी का नाम है vishnu prakash r punglia ltd।
ये एक इंडिया की one of the fastest growing infrastructure development company है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स की कंस्ट्रक्शन एंड डिजाइनिंग का बिजनेस करती है सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट के लिए, also autonomous bodies and private bodies के लिए across 12 state and 1 union territories in India. और ये company water supply, railway, highway, bridges, tunnelling, buildings and warehouses and severages जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में काम करती है। और फंडामेंटल्स देखा जाए तो 2692 करोड़ मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है, जिसका स्टॉक भी 29.7 का, वही इंडस्ट्रियल पी 25.6 का है, यानी कि रीजनेबल वैल्यूएशन पे कंपनी का स्टॉक प्राइस ट्रेड कर रहा है। और सो इनके प्रॉफिट रेशियो 33% से ज़्यादा है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। और डेट टू इक्विटी रेशियो 0.5 का है, यानी कि निग्लिजिबल डेट बर्डन है कंपनी के ऊपर। और सो प्रमोटर के पास 67.8% की मेजोरिटी शेयर होल्डिंग है, इन्हीं के साथ एफ आई एस के पास 4.66% का स्टेक, वही डी I S के पास 4.94% का स्टेक है। यानी कि बहुत ही छोटी कंपनी होने के बावजूद भी इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने बहुत ही बढ़िया अमाउंट के साथ इस कंपनी में इन्वेस्ट किया है। और कंपनी का सेल्स ग्रोथ 48.7% का, वही प्रॉफिट ग्रोथ 102% का है। यहाँ पे इस कंपनी के फंडामेंटल्स भी हमें स्ट्रॉन्ग ही देखने को मिल रहे हैं। और करंट प्राइस की बात करें तो अभी vishnu prakash r punglia ltd का स्टॉक प्राइस 216 रुपीस के अराउंड ट्रेड कर रहा है। और ये कंपनी रिसेंटली 8 सितंबर को ही लिस्ट हुई थी। जब से लिस्ट हुई है तब से अपने इन्वेस्टर्स को 25% के मल्टीबैगर रिटर्न्स भी डिलीवर कर चुकी है। और 242 रुपीस का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद कंपनी का स्टॉक प्राइस अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 10% के डिस्काउंटेड प्राइस पे अवेलेबल है। और अगर करंट प्राइस पे आप इस कंपनी में फ्रेश एंट्री करते हो तो आपको इस कंपनी के लगभग 150 क्वांटिटीज़ को खरीदना चाहिए, जिससे आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाती है 32,400 रुपीज़ के अराउंड। आज के इस पोर्टफोलियो की 11th company auto ancillary sector से रिलेट करती है और कंपनी का नाम है बैंको प्रोडक्ट्स लिमिटेड। ये company automotive and industrial applications के लिए engine cooling models and systems की manufacturing and selling and supplying करती है domestic as well as international market में। कंपनी का प्रोडक्ट पोर्टफोलियो देखा जाए तो इनके पोर्टफोलियो में इंजन कूलिंग मॉडल जैसे कि radiators, charge air coolers, fuel coolers and oil coolers include है। और कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किए गए products passenger cars, light commercial vehicles, medium and heavy commercial vehicles में यूज किए जाते हैं। और फंडामेंटल्स की बात करें तो 4571 करोड़ मार्केट कैप वाली एक बहुत ही छोटी कंपनी है, जिसका स्टॉक पी 16.1 का, वही इंडस्ट्रियल पी 32.7 का है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा चीप एंड अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे इस कंपनी का स्टॉक प्राइस ट्रेड कर रहा है। और इसमें इनके प्रॉफिट रेशियो 23% से ज़्यादा है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। और डेट टू इक्विटी रेशियो 0.38 का है, यानी कि निग्लिजिबल डेट बर्डन है कंपनी के ऊपर। और शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो प्रमोटर के पास 67.9% की मेजोरिटी शेयर होल्डिंग है, इन्हीं के साथ एफ आई एस के पास 2.07% का स्टेक, वही डी I S के पास 0.02% का स्टेक है। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये कंपनी अपने इन्वेस्टर्स को बहुत ही बढ़िया डिविडेंड भी पे करती है, जिससे कंपनी की डिविडेंड यील्ड है 3.44% की। ये भी एक रिटेल इन्वेस्टर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से प्लस पॉइंट बन जाता है। और कंपनी का सेल्स ग्रोथ 22.1% का, वही प्रॉफिट ग्रोथ 97.9% का है। यहाँ पे इस कंपनी के फंडामेंटल्स भी हमें स्ट्रॉन्ग ही देखने को मिल रहे हैं।
और करंट प्राइस की बात करें तो अभी बैंक ऑफ प्रोडक्ट्स लिमिटेड का स्टॉक प्राइस six hundred thirty eight rupees के अराउंड ट्रेड कर रहा है। पिछले एक साल में कंपनी ने 219 परसेंट के रिटर्न्स, वही पिछले फाइव ईयर्स में 245 परसेंट के मल्टीबैगर रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर किए हैं। और सिक्स हंड्रेड सेवेंटी सिक्स रुपीज़ का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद कंपनी का स्टॉक प्राइस अपने ऑल टाइम हाई से लगभग फाइव परसेंट के डिस्काउंटेड प्राइस पे अवेलेबल है। और अगर करंट प्राइस पे आप इस कंपनी में फ्रेश एंट्री करते हो तो आपको इस कंपनी के लगभग 52 क्वांटिटीज़ को खरीदना चाहिए, जिसके आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाती है thirty three thousand one hundred seventy six rupees के अराउंड। आज के इस पोर्टफोलियो की ट्वेल्थ कंपनी है डायनामिक केबल्स लिमिटेड। यह कंपनी पावर इंफ्रास्ट्रक्चर केबल्स का मैन्युफैक्चरिंग करती है, जिसमें company L T cable, H T cable, E H V C power control and instrumentation cable, flexible and industrial cable, solar cable and railway signalling cable include है। और यह कंपनी मैन्युफैक्चर किए गए cables government and private distribution companies, private EPC contractors, industrial and export clients को सप्लाई भी करती है। और फंडामेंटल्स की बात करें तो 954 करोड़ मार्केट कैप वाली एक माइक्रो कैप टाइप की कंपनी है, जिसका स्टॉक पी 28.8 का, वही इंडस्ट्रियल पी 39.4 का है, यानी कि बहुत ज़्यादा चीप एंड अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे कंपनी का स्टॉक प्राइस ट्रेड कर रहा है। और इनके प्रॉफिट रेशियोज 19 परसेंट से ज़्यादा है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। और डेट टू इक्विटी रेशियो 0.59 का है, यानी कि निग्लिजिबल डेट बर्डन है कंपनी के ऊपर। और शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो प्रमोटर के पास 74.4% की मेजोरिटी शेयर होल्डिंग है, इन्हीं के साथ एफ के पास 0.1% का स्टेक, वही डी के पास 0.09% का स्टेक है। और ग्रोथ परफॉर्मेंस देखा जाए तो पिछले थ्री ईयर्स में कंपनी का सेल 16% के सीएजीआर रेट से, वही प्रॉफिट 19% के सीएजीआर रेट से इंक्रीज हुआ है। और कंपनी का स्टॉक प्राइस पिछले थ्री ईयर्स में लगभग 136% के सीएजीआर रेट से इंक्रीज हुआ है, यानी कि बढ़िया ग्रोथ भी हमें इस कंपनी में देखने को मिल रही है। और करंट प्राइस की बात करें तो अभी डायनामिक केबल्स लिमिटेड का स्टॉक प्राइस four hundred thirty five rupees के अराउंड ट्रेड कर रहा है। पिछले एक साल में कंपनी ने 130% के रिटर्न्स, वही पिछले फाइव ईयर्स में 1259% के मल्टी बैगर रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर किए हैं। और सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद कंपनी का स्टॉक प्राइस अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 29% के बहुत ही बढ़िया डिस्काउंटेड लेवल्स पे अवेलेबल है। तो करंट प्राइस पे इस कंपनी में फ्रेश एंट्री की जा सकती है। और अगर करंट प्राइस पे आप इस कंपनी को खरीदते हो तो इसके आपको लगभग 75 क्वांटिटीज को खरीदना चाहिए, जिससे आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाती है thirty two thousand six hundred and twenty five rupees के अराउंड। आज के इस पोर्टफोलियो की थर्टीन कंपनी ड्रोन सेक्टर से रिलेट करती है और कंपनी का नाम है जैन टेक्नोलॉजीज लिमिटेड। ये company defence and security force के लिए combat training solution and counter drone solution का डिजाइनिंग, डेवलपिंग एंड मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस करती है। इनके अलावा ये कंपनी इंडिगनाइजेशन ऑफ टेक्नोलॉजी में एक्टिवली इन्वॉल्व है, जो Indian forces, state police forces and paramilitary forces के लिए बेनिफिशियल है। और प्रोडक्ट पोर्टफोलियो देखा जाए तो ये कंपनी ट्रेनिंग स्टिमुलेशन इक्विपमेंट्स का मैन्युफैक्चरिंग करती है और ट्रेनिंग डिफेंस सॉल्यूशन में मार्केट लीडर है और लगभग 95% तक का मार्केट शेयर एंजॉय करती है इन टैंक स्टिमुलेटर्स में।
ऑल्सो ये कंपनी काउंटर ड्रोन सॉल्यूशन का भी मैन्युफैक्चरिंग करती है और एंटी ड्रोन सिस्टम का use unwanted drones and unmanned aerial vehicles को डिटेक्ट करने में किया जाता है। और फंडामेंटल्स की बात करें तो six thousand six hundred seventy eight crore market cap वाली ये भी एक स्मॉल कैप कंपनी है, जिसका स्टॉक पी सेवेंटी सिक्स का, वही इंडस्ट्रियल पी फोर्टी का है, यानी कि एक्सपेंसिव वैल्यूएशन पे कंपनी का स्टॉक प्राइस ट्रेड कर रहा है। ऑल्सो इनके प्रॉफिट रेशियोज ट्वेल्व परसेंट से ज़्यादा है और डेट टू इक्विटी रेशियो जीरो का है, यानी कि कंपनी टोटली डेट फ्री है। प्रमोटर के पास fifty seven point four percent की मेजोरिटी शेयर होल्डिंग है, इन्हीं के साथ एफ I S के पास फोर पॉइंट एट फोर परसेंट का स्टेक है एंड डी I S के पास जीरो पॉइंट वन फाइव परसेंट का स्टेक है। ऑल्सो कंपनी का सेल्स ग्रोथ two hundred sixty seven percent का, वही प्रॉफिट ग्रोथ फाइव हंड्रेड फोर परसेंट का है। यहाँ पे इस कंपनी के फंडामेंटल्स भी हमें स्ट्रॉन्ग ही देखने को मिल रहे हैं। और करंट प्राइस की बात करें तो अभी जेन टेक्नोलॉजीज लिमिटेड का स्टॉक प्राइस seven hundred ninety two rupees के अराउंड ट्रेड कर रहा है। पिछले एक साल में कंपनी ने three hundred twenty nine percent के रिटर्न्स, वही पिछले फाइव ईयर्स में nine hundred seventy eight percent के मल्टी बैगर रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर किए हैं। और नाइन हंड्रेड इलेवन रुपीज़ का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद कंपनी का स्टॉक प्राइस अपने ऑल टाइम हाई से लगभग थर्टीन परसेंट के बहुत ही बड़े डिस्काउंटेड लेवल्स पे अवेलेबल है। और अगर करंट प्राइस पे आप इस कंपनी में फ्रेश एंट्री करते हो तो इस कंपनी के आपको लगभग फोर्टी क्वांटिटीज़ को खरीदना चाहिए, जिससे आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाती है thirty one thousand six hundred and eighty rupees के अराउंड। आज के इस पोर्टफोलियो की फोर्टीन कंपनी है shilchar technologies लिमिटेड। ये company electronic and telecommunication and power and distribution transformers का मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस करती है। और so company five kilowatt ampere to three thousand kilowatt ampere range तक distribution transformers and three thousand kilowatt ampere to fifty thousand kilowatt ampere transformers का मैन्युफैक्चरिंग करती है।
power transformers
और कंपनी प्रोडक्ट वेरियस कंट्रीज जैसे कि USA, Canada, Middle East and African nations में एक्सपोर्ट भी करती है। कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किए गए products private utilities companies, renewable energy, solar, wind and hydro electricity, cement, sugar, steel and hydrocarbons industries, power plant developers industries को कैटर करती है। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, यह company renewable energy sector, solar, wind जैसे फ्यूचरिस्टिक सेक्टर को अपने प्रोडक्ट्स ऑफर करती है, जिनकी डिमांड फ्यूचर में और भी तेजी से बढ़ने वाली है, यानी कि एक्सेलेंट बिजनेस मॉडल है इस कंपनी का। और फंडामेंटल्स की बात करें तो one thousand nine hundred thirty three crore market cap वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है, जिसका स्टॉक पी ट्वेंटी एट का, वही इंडस्ट्रियल पी फोर्टी टू पॉइंट थ्री का है, यानी कि बहुत ज़्यादा चीप एंड अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे इस कंपनी का स्टॉक प्राइस ट्रेड कर रहा है। ऑल्सो इनके प्रॉफिट रेशियोज फोर्टी टू परसेंट से ज़्यादा है, जो कि बहुत ही एक्सेलेंट है। और डेट टू इक्विटी रेशियो zero point zero two का है, यानी कि निग्लिजिबल डेट बर्डन है कंपनी के ऊपर। ऑल्सो प्रमोटर के पास सिक्सटी फाइव पॉइंट एट परसेंट की मेजोरिटी शेयर होल्डिंग है, इन्हीं के साथ एफ I S के पास वन परसेंट का स्टेक है। और कंपनी का सेल्स ग्रोथ forty seven point four percent का, वही प्रॉफिट ग्रोथ one hundred fifty five percent का है, यानी कि यहाँ पे इस कंपनी के फंडामेंटल्स भी हमें स्ट्रॉन्ग ही देखने को मिल रहे हैं। और करंट प्राइस की बात करें तो अभी shilchar technologies लिमिटेड का स्टॉक प्राइस two thousand five hundred thirty four rupees के अराउंड ट्रेड कर रहा है। पिछले एक साल में कंपनी ने फोर हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स परसेंट के रिटर्न्स, वही पिछले फाइव ईयर्स में one thousand five 135% के मल्टी बैगर रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर्ड किए हैं। और 2899 रुपीज़ का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद कंपनी का स्टॉक प्राइस अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 12% के डिस्काउंटेड प्राइस पे अवेलेबल है। और अगर करंट प्राइस पे आप इस कंपनी में फ्रेश एंट्री करते हो तो इस कंपनी के आपको लगभग 13 क्वांटिटीज को खरीदना चाहिए, जिससे आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाती है thirty two thousand nine hundred forty two rupees के अराउंड। आज के इस पोर्टफोलियो की लास्ट कंपनी आईटी सेक्टर से रिलेट करती है और कंपनी का नाम है सैकसॉफ्ट लिमिटेड।
1999 में इनकॉर्पोरेट हुई ये company mainly business intelligence and information management solution providing का करती है USA and UK based companies को। ये company one of the leading digital transformation solution partner है for clients across various companies और कई डिफरेंट सेक्टर से कंपनी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती है, जैसे कि e commerce, retail, fintech, telecommunication, health care, transportation, logistic and public sector में भी यह कंपनी अपनी सर्विसेज ऑफर करती है। और फंडामेंटल्स की बात करें तो 3422 करोड़ मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है, जिसका स्टॉक भी 35.9 का, वही इंडस्ट्रियल भी 41.6 का है, यानी कि अभी भी इस कंपनी का स्टॉक प्राइस बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव एंड चीप वैल्यूएशन पे अवेलेबल है। और कंपनी के प्रॉफिट रेशियो 22% से ज़्यादा है, जो कि बहुत ही एक्सेलेंट है। और डेट टू इक्विटी रेशियो 0.03 का है, यानी कि निग्लिजिबल डेट बर्डन है कंपनी के ऊपर। ऑल्सो प्रमोटर के पास 66.7% की मेजोरिटी शेयर होल्डिंग है, इन्हीं के साथ एफआईएस के पास 3.96% का स्टेक है और कंपनी का सेल्स ग्रोथ 26.4% का एंड प्रॉफिट ग्रोथ 36.9% का है। ओवरऑल इस कंपनी के फंडामेंटल्स भी हमें स्ट्रॉन्ग ही देखने को मिल रहे हैं।
और करंट प्राइस की बात करें तो अभी सैकसॉफ्ट लिमिटेड का स्टॉक प्राइस 321 रुपीस के अराउंड ट्रेड कर रहा है। पिछले एक साल में कंपनी ने 162% के रिटर्न्स, वही पिछले फाइव इयर्स में 1024% के मल्टी बैगर रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को डिलीवर्ड किए हैं। और 402 रुपीस का ऑल टाइम हाई बनाने के बाद कंपनी का स्टॉक प्राइस अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 20% के बहुत ही बढ़िया डिस्काउंटेड लेवल्स पे अवेलेबल है। तो करंट प्राइस पे इस कंपनी में फ्रेश एंट्री की जा सकती है। और अगर करंट प्राइस पे आप इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट प्लान करते हो तो इसके आपको लगभग 100 क्वांटिटीज़ को खरीदना चाहिए, जिससे आपकी इन्वेस्टमेंट हो जाती है thirty two thousand one hundred rupees के अराउंड। आज के इस वीडियो में हमने total 15 high growth small cap companies का एक पोर्टफोलियो क्रिएट किया है, जिनकी टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाती है four lakh ninety five thousand six hundred two rupees के अराउंड।
लेकिन आप जब किसी भी कंपनी में फ्रेश एंट्री करते हो तब कंपनी के स्टॉक प्राइस में हमें वेरिएशन भी देखने को मिल सकता है, तो उसका इम्पैक्ट हमें पोर्टफोलियो के टोटल अमाउंट में होता हुआ देखने को मिल सकता है।
लेकिन बताए हुए क्वांटिटी के हिसाब से अगर आप इन कंपनीज में इन्वेस्टमेंट प्लान करते हो तो आपकी टोटल इन्वेस्टमेंट भी लगभग 5 Lakh के अराउंड हो जाती है।
लेकिन आज का ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज के लिए है, तो हमारी तरफ से किसी भी कंपनी में बाय और सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी खुद की रिसर्च एंड एनालिसिस के ऊपर ही अपनी इन्वेस्टमेंट प्लानिंग कीजिए। आज का हमारा ये पोर्टफोलियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए, और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। और ऐसे और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। Thanks for watching this video.